अफ्रीकन ममालिक हैं वो कहते हैं कि इंडिया को इंडिया ने ग्लोबल साउथ की लीडरशिप का रोल ले लिया है।
दुबई जैसी कंट्री, गल्फ, जो यहाँ का जिस तरह कह लें लंडा बना हुआ था कि लोग वहाँ पे इस तरह चले जाते थे, उस कंट्री ने हम पे हमारे पे अपने वर्क परमिट बैन कर दिए हैं। ये तरक्की का आलम है पाकिस्तान का।
देख लेना चाहिए ना कि दुश्मन कौन है हमारा, छोटे है या बड़े हैं। अब चूंटी हाथी से पंगा ले, हाथी को तो कुछ भी नहीं होगा।
लैटवियन फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि Bharat जो है वो दुनिया की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रही है। ऑस्ट्रिया कह रहा है कि इंडिया जो है वो एक इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन है। नॉर्वे ने कहा, नॉर्वे के डेप्टी फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि हम हमारे बड़े मजबूत ताल्लुकात हैं। सो
Bharat एक डेवलप्ड कंट्रीज़ में इसलिए शामिल होता है कि <coughs> वहाँ पे हर फील्ड में बहुत ज़्यादा काम हो रहा है।
हमारा नाम तो मैं कहती हूँ शायद कहीं भी नहीं आ रहा था।
कहीं तो आ रहा होगा किसी एक सेक्टर में।
मुझे नहीं लगता।
से पंगा लेना सिर्फ पाकिस्तान की बस की बात है, क्योंकि पाकिस्तान उनके आगे एक मजबूत दीवार की तरह खड़ा हो जाता है, ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान में हर चीज़ की अपनी अवेलेबिलिटी भी मौजूद है।
मैंने तो कभी पाकिस्तान के बारे में अफ्रीका की कभी एक स्टेटमेंट भी नहीं सुनी, बिकॉज पाकिस्तान ने अपने आप को कम्प्लीटली इररेलेवेंट रखा हुआ है। वो कहते हैं जनाब इंडिया की जो राइज है ये अफ्रीका और ग्लोबल साउथ के लिए बहुत अच्छा है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, अभी हाल ही में दिल्ली के अंदर जो रायसीना डायलॉग हुआ, वहाँ पर दुनिया भर से बड़े-बड़े जो नेता हैं, जो लीडर हैं, वो Bharat के अंदर आए और उन्होंने अपनी बात रखी और यहाँ पर उन्होंने पहचाना कि Bharat की ताकत क्या है, Bharat की फॉरेन पॉलिसी के बारे में जाना और दुनिया भर के नेताओं ने कहा है कि जो ग्लोबल साउथ का जो लीडर है ना, वो अब Bharat बन चुका है और इस बात को दुनिया को मानना चाहिए। अब इसी के ऊपर Pakistani media का रिएक्शन निकल कर आ रहा है, काफ़ी मज़ेदार होगा। वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
कि अफ्रीका के जो लोग हैं, जो अफ्रीकन ममालिक हैं, वो कहते हैं कि इंडिया को इंडिया ने ग्लोबल साउथ की लीडरशिप का रोल ले लिया है। This is what Africa is saying. Italy के साबका फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि जो India Middle East Europe corridor है ये रियल कनेक्टिविटी है। लैटवियन फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि Bharat जो है वो दुनिया की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रही है। ऑस्ट्रिया कह रहा है कि इंडिया जो है वो एक इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन है। नॉर्वे ने कहा, नॉर्वे के डेप्टी फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि हम हमारे बड़े मजबूत ताल्लुकात हैं, सो एंड सो। फिनलैंड की फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि इंडिया जो है एक इम्पॉर्टेंट पार्टनर है in terms of ensuring rules based world order. Sri Lanka ने कहा कि हमारे तो सिविलाइजेशनल लिंकेजेस हैं।
जो चीज़ पाकिस्तानियों को नहीं समझ आई कभी, that how beautifully India with this one event, अपने सिर्फ एक इवेंट के ज़रिए उन्होंने पूरी दुनिया की जो लीडरशिप है उससे वो अल्फाज निकलवा लिए, या उन्होंने वो अल्फाज कहे जो नॉर्मली एक मुश्किल काम होता है। सो फॉर एग्जांपल मैं देख रहा था कि जो तंजानिया है, तंजानिया के फॉरेन मिनिस्टर जो है वो क्या कह रहे हैं। तंजानिया के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं उन्होंने ये बात की कि जी इंडिया ने लीडरशिप का रोल ले लिया है, सिर्फ अफ्रीका में नहीं बल्कि ग्लोबल साउथ में भी। मैंने तो कभी पाकिस्तान के बारे में अफ्रीका की कभी एक स्टेटमेंट भी नहीं सुनी, बिकॉज पाकिस्तान ने अपने आप को कम्प्लीटली इरेलीवेंट रखा हुआ है। वो कहते हैं जनाब इंडिया की जो राइज है ये अफ्रीका और ग्लोबल साउथ के लिए बहुत अच्छा है। आपको पता है इंडिया अपने तमाम वो एक चेक मार्क होते हैं, चेक मार्क करते हैं, वन चीज़ वन टू थ्री फोर, कितने पॉइंट्स हैं जी, ठीक है जी, हमें ये आपने जी वीज़ा अप्लाई करना है, कुछ चीज़ें करनी है, तो पॉइंट्स होते हैं जी, ये भी पॉइंट ये भी पूरा है, ये भी पूरा, ये भी पूरा, ये भी पूरा। इंडिया तमाम इंटरनेशनल कम्युनिटी को समहाउ कन्विंस कर रहा है कि हमारी सपोर्ट करें to be the permanent member of the UNSC, that is the target. अब होता क्या है, एक इवेंट कराया, वहाँ पे पूरी दुनिया के लोग आए, सब लोगों ने एक दूसरे के साथ, पाकिस्तान तो था नहीं क्योंकि इंडिया का ये प्रिंसिपल प्लान है कि पाकिस्तान को आइसोलेट करना है। That's the, that's the plan. The plan is to isolate Pakistan, already isolated Pakistan, क्योंकि हमारे लीडरान जो हैं उन्होंने ये फैसला कर लिया हुआ है। जैसे अभी मैं पिछली वीलॉग में कह रहा था कि इमरान खान कहते हैं कि हमें आईएमएफ कर्जा ना दे, हमें भारत जो है, जो काम भारत करना चाहता है, और भारत कई दफ़ा ये आईएमएफ में ये कह चुका है, जैसे एफएटीएफ में कह चुका है कि भाईजान इनको एफएटीएफ में रहने दें, इनके टेरर फाइनेंसिंग के मामला ठीक नहीं हैं, या इनको कर्जा ना दें। आईएमएफ के अगर कोई पॉइंट्स हैं, भारत की वोटिंग है, तो वो कहेगा जनाब इनको ना दें। वही काम इमरान खान कर रहा है, वही भारत कर रहा है। लेकिन समहाउ इंडिया ने इंतहाई smartly just with one Raisina dialogue, with one Raisina dialogue पूरी दुनिया की लीडरशिप को बुलाया, पूरी दुनिया की लीडरशिप को ये बताया कि हम कहाँ खड़े हुए हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम क्या करना चाहते हैं और हमारे पास क्या है।
ठीक है ना जनाब। अब इंडिया ने, आपको पता है, वो हमारे देसी जुबान में कहते हैं एहसान चढ़ाया हुआ है। इंडिया ने अफ्रीका के ऊपर एक एहसान चढ़ाया हुआ है that Africa as a union is a part of the G twenty. Now every African country is saying कि इंडिया को ग्लोबल साउथ का लीडरशिप ऑलरेडी बन चुका हुआ है। अब श्रीलंका इस सब जिसे वो कहते हैं ना एक बैकयार्ड में है, वो कहते हैं हमारे तो सिविलाइजेशनल ताल्लुकात हैं, कल्चरल ताल्लुकात हैं। आई थिंक मॉरिशस के भी फॉरेन मिनिस्टर आए हुए थे, उन्होंने भी यही कहा। उन्होंने कहा जी हमारी तो कल्चरल टाइज है। मॉरिशस ने तो ये कहा, जैसे फॉर एग्जांपल उन्होंने कहा ये जो कल्चरल कनेक्शन है दोनों मुल्कों के दरमियान।
और मैडम मैं देख रही थी एक सर्वे भी, उसके अकॉर्डिंग अब सऊदीया भी हम पे अपने वीज़ा बैन कर रहा है और पहले हमें किसी और कंट्री जाना पड़ेगा, उसके बाद हमें सऊदीया का वीज़ा लेना पड़ेगा। बीइंग अ मुस्लिम ये कितनी शर्मिंदगी की बात है हमारे लिए कि हम अपने होली प्लेसेस नहीं देख सकते, डायरेक्ट यहाँ से वीज़ा नहीं लगवा सकते। मैं कहती हूँ डूब मर जाना चाहिए सारे।
लड़की को देख।
पाकिस्तान के लिए दिल्ली दूर है।
क्या क्या
बहुत दूर है
अबे पाकिस्तान के लिए दिल्ली बहुत दूर है। It's a long way to go. Sorry,
from technologically point of view.
समझी नहीं। Delhi
हम बहुत दूर हैं। हम अपने पड़ोसी ममालिक से भी बहुत पीछे हैं। जब माजरत के साथ, माजरत के साथ फ़लस्तीन में भी आजकल जो कुछ हो रहा है,
दिल्ली की
है वो एक्सपर्ट है उधर। आप यहाँ पे देख ले, यहाँ नेशनल असेंबली में कितने लोग पढ़े लिखे हैं।
बिल्कुल सही बात है। आप क्या कहती हो, कैसे देखती है दुनिया हमें, किस नजर से देखती है हमें दुनिया?
अ, देखिए, हमें दुनिया डेवलपिंग भी नहीं, बिल्कुल under rated, under developing country के ज़रिए में हमें देखती है। हमारा जो रेट है आप देख लें, हमारा इंडेक्स बार में भी अगर देखा जाए तो हम इतने लो स्टैंडर्ड पे इस वक्त जा रहे हैं। और जो सबसे बुरी बात है जो पर्सनली मुझे लगती है और मे बी आप सबको लगती होगी, जो हमारा जो पासपोर्ट है।
हम में और Bharat में सबसे पहला फ़र्क ये है कि हम उम्मत मोहम्मदी हैं और ख़त्म नबूवत पे हमारा यकीन है। एक
चाहे वो ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड काम है या जितने भी काम हैं, आप उनमें किसी किस्म की भी बेहतरी की उम्मीद नहीं रख सकते। वो जब भी गवर्नमेंट जो है फॉर्मेशन, फॉर्मेशन होती है गवर्नमेंट की, दूसरी जो लोग होते हैं हिज़्ब इख्तलाफ के लोग जो होते हैं वो उनके खिलाफ साजिशें करते रहते हैं।
मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से तो कोई कंपैरिजन नहीं हमारा उनके साथ बनता। आप फ़ौरन चले जाएं, सारी अच्छी एग्जीक्यूटिव पोस्ट पे जो है सारे इंडियंस हैं, आपको कोई पाकिस्तानी नज़र नहीं आएगा। हम स्टूडेंट वीज़ा के लिए अप्लाई करें, सारी रिस्ट्रिक्शंस हम पे, इंडियंस को ऐसे स्टूडेंट वीज़ा मिलता है और हमें देखें, हमारा हाल देखें यहाँ पे आप।
आपने भी ये चीज़ फेस की है?
जी बिल्कुल, डेफिनेटली मैंने फेस किया। मैंने मोर देन 34 यूनिवर्सिटीज़ में जाके अप्लाई किया है, फिर जाके मुझे 3 यूनिवर्सिटी से कंडीशनल लेटर है, वो भी कंडीशनल लेटर है, अभी पूरा लेटर नहीं है।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने सुना है पाकिस्तानी पत्रकार कमर चीमा जो इस बात को एनालाइज कर रहे हैं कि अभी दिल्ली के अंदर जो रायसीना डायलॉग हुए और जहाँ पर बताया जा रहा है कि लगभग 115 देशों से जो है ना डेलीगेशन Bharat के अंदर आए, उनके फॉरेन मिनिस्टर आए, बहुत सारे देशों के प्रधानमंत्री तक यहाँ पर Bharat के अंदर आए और उन्होंने यहाँ पर अपनी बात रखी और Bharat ने भी उन सब देशों को बताया कि किस प्रकार से Bharat तरक्की कर रहा है, आज के टाइम पर Bharat की ताकत क्या है, साउथ ग्लोबल साउथ के अंदर जो है ना Bharat अपनी क्या भूमिका रखता है, पूरे वर्ल्ड के अंदर Bharat क्या अपनी भूमिका रखता है, उस बारे में भी Bharat ने अपनी बात रखी, अवगत कराया है। तो यहाँ पर जो पाकिस्तान का मीडिया डिस्कस कर रहा है वो यही इसी बात को लेकर कर रहा है कि कई सारे ऐसे देश थे जिन्होंने अपनी जो बात रखी उसमें उन्होंने Bharat को जो है ना ग्लोबल साउथ का लीडर माना है, Bharat की ताकत को उन्होंने पहचाना है और उन्होंने ये बात भी की है कि Bharat जो है ना अब एक बड़ी पावर बन चुका है, वो जिम्मेदारी भी ले चुका है Bharat और इस बात को जो है ना दुनिया को अब जो है ना यहाँ पर मान लेना चाहिए। और उन्होंने कई सारे देशों का यहाँ पर जो पाकिस्तान के पत्रकार हैं उन्होंने वीडियो में एग्जाम्पल भी दिया है कि उन्होंने किस प्रकार की यहाँ पर बात रखी है। Bharat की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसको लेकर बातचीत की गई कि आने वाले पाँच सालों के अंदर Bharat जो है ना दुनिया की तीसरी बड़ी सबसे अर्थव्यवस्था बन जाएगा। तो इससे जो है ना Bharat की ताकत जो है ना लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।